हमारे देश को आज़ाद हुए छिहत्तर साल हो गए, लेकिन कई चीज़ों में हमको अभी आज़ादी नहीं मिली, जैसे कि सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियाँ, परेशानियाँ, बद इंतज़ामियाँ। हमने आज़ादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियों की ज़िंदगी आसान हो सके, ना कि इसलिए कि वो जगह जगह पर सरकारी दफ्तरों में धक्के खाएं, परेशानियों का सामना करना पड़े। शहीद आज़म सरदार भगत सिंह जी के सपनों को साकार करने के लिए पंजाब सरकार ने फैसला किया है कि पंजाब के लोगों को अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, बल्कि सरकारी दफ्तर खुद चल के लोगों के घर पर आएंगे।
अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं, बस डायल करें वन ज़ीरो सेवन सिक्स और सरकारी सुविधाएं अपने घर पर ही पाएं। पंजाब की भगवंत मान सरकार, आपके द्वार।
ऊना की रक्कड़ कॉलोनी में मंगलवार को स्कूली बच्चों से भरी ट्रेवल में आग लगने की घटना के फौरन बाद जिला प्रशासन जाग उठा है। बीते कल एक स्कूल ट्रेवलर में उस वक्त आग लग गई जब वो बच्चों को लेकर स्कूल छोड़ने जा रही थी। इस घटना के कुछ ही घंटे बाद जिला प्रशासन ने तुरंत आदेश जारी करते हुए तमाम स्कूली बसों की फिटनेस और तकनीकी दक्षता की जांच करने के संबंध में परिवहन विभाग को निर्देशित किया है, जिस पर अमल करते हुए आर टी ओ ने दलबल के साथ सड़कों पर उतरकर नाकेबंदी में स्कूल की बसों की जांच करने का काम शुरू कर दिया है। इस दौरान आर टी ओ ने कहा कि प्रत्येक स्कूल के प्रत्येक वाहन की सघन जांच की जाएगी ताकि स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों पर किसी भी प्रकार का खतरा न आए। उन्होंने कहा कि डी सी राघव शर्मा द्वारा इस संबंध में निर्देश जारी किए गए हैं, जिसके तहत प्रत्येक स्कूल को बच्चों की सुरक्षा पुख्ता करनी होगी।
इसमें जो है स्कूल स्टूडेंट जो है, विद्यार्थी जो है, उनकी सड़क पर सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए जो है माननीय उपायुक्त महोदय ने भी जो इसमें जो है काफ़ी वो लिया है, हमारे को भी निर्देशित किया कि इन बसों का जो स्कूल में प्राइवेट बसों की है इनमें जो है प्रॉपरली चेक किए जाए ताकि बच्चों की जो है सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। इस अभियान के अंतर्गत हमने जो है पिछले कल उन्नीस तारीख को भी जो है एक विशेष अभियान जो है किया गया, जो अम्ब एरिया में, मुबारकपुर एरिया में हमने लगभग जो है पच्चीस तीस बसें जो है चेक की। उसमें हमारा जो डॉक्यूमेंट चेक की, जिसमें सरकार द्वारा जो है कुछ मापदंड निर्धारित किए हैं ताकि बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित हो। उसमें जो है डिफॉल्ट में आठ बसें की उनको हमने चालान किए हैं। उसी कड़ी में आज हमने जो मॉर्निंग में जो है ऊना के एरिया में जो है बसों को चेक किया, लगभग हमने जो पच्चीस तीस बसें के लगभग जो चेक किया है, उनके हमने डॉक्यूमेंट जो अपने कब्जे में लिए, उनको प्रॉपरली स्क्रूटनाइज करेंगे। उसमें जो कमियाँ जिसमें पाई जाएंगी उसमें जो है जो भी प्रावधान हो उसके अनुसार जो है कार्रवाई करेंगे हम।
और इस मुहिम को जो हम जैसे माननीय डी सी साहब के भी निर्देश हैं, हमने पूरे ज़िले में जो है कंटिन्यू रखना ताकि बच्चों की सुरक्षा जो है सुनिश्चित की जा सके।
सर, जिसने पिछले कल ही एक हादसा जो है वो स्कूल बस के साथ पेश आया, तो कहीं ना कहीं ऐसा होता है जब कोई हादसा होता है उसके बाद ही विभाग जागता है।
जी नहीं, ऐसा तो है नहीं। अब चलो ऐसा कई बार हो जाता है कि विभाग जो है आ, किसी विषय पर जो है ज़्यादा गंभीर नहीं ध्यान नहीं दे पाता है, मगर जैसा कोई हमारे ध्यान में आया ये काफ़ी दिनों से हमारे उसमें, तो हम इसमें जो है प्रॉपरली जो है चेक करते हैं। गाड़ी की जो पासिंग होती है तब भी चेक करते हैं कि ऐसी कोई कमी ना हो। तो ऐसा जो है हम इसको विशेष रूप से इसको ले रहे हैं ताकि जो ऐसी कोई आइंदा जो कोई ऐसी कमी ना रहे, गाड़ी में कोई कोताही ना हो, ताकि बच्चों की सुरक्षा जो हमारे लिए बहुत ही अहम है। इसमें मैं एक अनुरोध करना चाहता हूँ, जो हमारे स्कूल मैनेजमेंट्स हैं वो भी जो है बसों का प्रॉपरली चेक करें कि गाड़ियों में उनके जो उन्होंने स्कूल में लगी हैं अपने ऑन है या कोई कॉन्ट्रैक्ट पर लगी हैं, उनमें प्रॉपरली जो है उनकी जो है चेकिंग करें, उनको देखें कि जो सरकार द्वारा जो है मापदंड निर्धारित की वो पूरा कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं। अगर ऐसी कोई कमी है तो उसको जो पूरा करवाएं। इसके साथ ही मैं जो बच्चों के पेरेंट्स हैं उनसे भी अनुरोध या आह्वान करना चाहूँगा कि वो भी सुनिश्चित करें कि जिन बसों में या जिन स्कूल वाहनों में बच्चे वो भेज रहे हैं उसमें ये भी चेक करें कि जिस गाड़ी में वो बच्चों को भेज रहे हैं उसमें प्रॉपरली डॉक्यूमेंट पासिंग इंश्योरेंस है, ड्राइवर ठीक है, ये सारा प्रॉपरली वो भी चेक करें कि इसमें जो है उनकी भी बड़ी अहम जिम्मेवारी है। तो इसको ध्यान रखते हुए या मैं उनसे भी अनुरोध करूंगा कि पेरेंट्स भी और स्कूल भी जो है इसमें हमारा सहयोग करें ताकि कोई ऐसी कोई जो है कोई घटना ना घटे, ताकि बच्चे हमारे जो सुरक्षित रोड ट्रांसपोर्ट को यूज़ करें।
पंजाब केसरी टीवी के लिए ऊना से अमित शर्मा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा Instagram page Himachal dot Kesari.